हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Professional beauty world में। कैसे हैं आप सब? सो गाइज, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दो सोप्स का रिव्यू। तो यहाँ पर ना हम बात करेंगे कि ये दोनों सोप बहुत कॉमन यूज किए जाते हैं, पर दोनों में से pimples के लिए कौन सा ज़्यादा अच्छा है, हमको कौन सा यूज करना चाहिए। सो डिटेल में मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि अगर आपको बहुत ज़्यादा pimple की प्रॉब्लम है और बहुत ज़्यादा बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, बहुत ज़्यादा ऐसी प्रॉब्लम्स है, तो आपको कौन सा सोप इनमें से यूज़ करना चाहिए। सो डिटेल में हम जानेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं neem guard soap, you can see इसमें है neem, aloe vera with vitamin E and lanolin, you can see. And यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो ये देखिए, neem has excellent antibacterial properties and it is used for itching, redness and irritated skin. अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा ईचिंग है, रेडनेस है और आपकी स्किन बहुत इरिटेट होती है, या फिर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा बैक्टीरियल प्रॉब्लम्स है, then वहां पर ये नीम बहुत अच्छा काम करता है। Aloe vera, aloe vera is world renowned scars and stretch mark remover. ये एलोवेरा ना स्कार्स को रिमूव करता है, स्ट्रेच मार्क्स को रिमूव करता है। Vitamin E is known as anti ageing that prevents from wrinkle and protect against possible UV damage and makes skin healthier. तो ये जो विटामिन ई है ये यूवी रेज से हमें प्रोटेक्ट करता है, एंटी एजिंग के साइन को कंट्रोल करता है, रिंकल्स को कम करता है, और अगर आपकी स्किन डैमेज है तो उसको रिपेयर करता है और आपकी स्किन को हेल्दी बनाता है। Lanolin, Lanolin is one of the best moisturizing agent for delicate, dry and chapped skin. तो लैनोलिन जो है वो बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइजिंग एजेंट है। हमारी जो ड्राई स्किन होती है, बहुत ज़्यादा पीलिंग होती है स्किन पर, चैप्ड स्किन होती है, तो उसको ये मॉइस्चराइज करता है। अभी देखिए इसको यूज कैसे करना है। तो यूज करने के लिए अगर हम देखते हैं यहाँ पर, तो आपको जो भी एरिया आपको यूज करना है उसको वेट करना है, then आपको ये सोप अप्लाई करना है एंड थोड़ा लेदर बनने देना है, झाग बनने देना है, और उसके बाद इसको वॉश करना है। आपकी आईज के कॉन्टेक्ट से दूर रखना है और ऑल स्किन टाइप पर आप इसको यूज कर सकते हैं। अभी देखिए, manufactured by in India by Lanark Laboratories है ना, एंड you can see इसका देख सकते हैं आप। और गाइज मैं आपको बता दूं, अगर रेंज की हम बात करते हैं तो इसका जो की इंग्रेडिएंट है वो है neem extract, aloe vera, lanolin and vitamin E, जो कि मैंने आपको बताया है इन सभी के क्या क्या इनके काम होते हैं। एंड 75 ग्राम इस साबुन का वेट है and you can see manufacturing date भी इसमें दी हुई है, और जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है वहां से आप 36 मंथ तक इसको यूज कर सकते हैं। रेंज की अगर हम बात करते हैं तो इसकी रेंज है, ये देखिए आप देख सकते हैं इसकी रेंज है I think 65 rupees. Okay, ये देखिए है ना, तो रेंज भी रीजनेबल है एंड आपको इसको ओपन करके भी मैं दिखा देती हूँ।
तो देखिए ओपन करने पे अगर हम इसको देखते हैं तो इसका जो कलर है वो भी ग्रीन है, क्योंकि हमारे जो इसके की इंग्रेडिएंट्स हैं वो सभी ग्रीन है, aloe vera, neem, vitamin E, okay, lanolin. तो इसका कलर ग्रीन है और काफी अच्छे से ड्राई स्किन है अगर आपकी, आपको ये सारी प्रॉब्लम्स है जो यहाँ पर बताई हुई है, आपके रिंकल्स हैं, फाइन लाइंस आ रहे हैं, आपको एजिंग के साइन दिखाई दे रहे हैं, आपकी स्किन ड्राई है, चेप्ड है, नमी की कमी है आपकी स्किन में, डिहाइड्रेटेड है, इचिंग रहती है, रेडनेस रहती है, इरिटेशन रहती है, then आप ये वाला साबुन यूज कर सकते हैं। ओके, अभी नेक्स्ट मैं यहाँ पर आपको दिखाती हूँ, तो ये है Acne Star benzoyl peroxide soap 2.5%। तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो इसकी अगर हम कंपोजिशंस की बात करते हैं तो ये है इसमें बेंजोइल पेरोक्साइड IP 2.5% and इसमें सोप नूडल बेस करके है इंग्रेडिएंट। वो देखिए यहाँ पर Q.S dot perfume Q.S dot है ना। अभी यहाँ पर कलर वगैरह जो भी दिखाया हुआ है you can see. अभी देखिए यहाँ पर इसको यूज करने का तरीका भी बताया हुआ है। Use Acne Star soap on all affected part of skin and leather. Okay, so जो भी आपका अफेक्टेड पार्ट है वहां पर आपको यूज करना है, कुछ मिनट के लिए इसको छोड़ देना है, रिंस आउट कर देना है। Acne free skin, use 2 or 3 time daily as directed by physician. हमें physician की सलाह से ही ये सोप यूज करना है एंड आपको आईज के कांटेक्ट से दूर रखना है, है ना, जो भी ओपन एरियाज है वहां के कांटेक्ट से आपको दूर रखना है एंड किस टेम्परेचर पर इसको रखना है सभी इसमें बताया हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें साफ साफ मेंशन है use in acne treatment. So अगर आपको acne है, acne का treatment आप लेना चाहते हैं तो वहां पर आप ये वाला सोप यूज कर सकते हैं। अगर इसकी हम बात करते हैं तो इसकी जो क्वांटिटी है वो भी है 75 ग्राम, है ना। और जो हमने पहला सोप देखा है उसकी क्वांटिटी भी मैंने शायद आपको बताई है। एंड अगर रेंज की हम बात करते हैं तो रेंज है इसकी, ये देखिए रेंज की हम बात करते हैं तो इसकी रेंज है 80 रुपीज़, वो वाला सोप था 65 रुपीज़ का। एंड वर्क भी दोनों का बिल्कुल डिफरेंस है। सो acne और pimple के लिए अगर आप लेना चाहते हैं तो आप acne स्टार सोप लीजिए, काफ़ी अच्छा है। एंड अगर आपको जो मैंने पहले प्रॉब्लम्स बताई है वैसी कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए आप Neem Guard soap ले सकते हैं। सो गाइज आप दोनों सोप यहाँ पर देख चुके हैं एंड आपको जैसे प्रॉब्लम है उसके अकॉर्डिंग सोप सेलेक्ट कीजिए। देखिए मैंने देखा है काफ़ी pimple के कारण सिर्फ नीम को देख करके और pimple के लिए वाला सोप ले लेते हैं, या फिर बिना देखे बिना अपनी प्रॉब्लम को समझे कोई भी सोप उठाकर यूज़ करने लग जाते हैं, कोई भी क्रीम उठाकर यूज़ करने लग जाते हैं, तो वो आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको जो भी प्रोडक्ट आप यूज़ करना चाहते हैं उसके बारे में पहले आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए एंड then आपको यूज़ करना है। और अगर किसी भी टाइप की इरिटेशन किसी भी प्रोडक्ट से होती है तो फिर आपको वो प्रोडक्ट यूज़ नहीं करना है। I hope guys ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा एंड डॉक्टर के सजेशन से ही यूज़ करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।